नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel science by Abhishek Fulwariya पे। दोस्तों बात कर रहे थे ट्वेल्थ क्लास की केमिस्ट्री के चैप्टर फर्स्ट के बारे में और सामान्य जानकारी पढ़ी थी, थोड़ा बहुत रिवीजन करते हैं और अगले पार्ट की शुरुआत करते हैं सांद्रता वगैरह की। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले लास्ट क्लास का थोड़ा सा रिवीजन करेंगे। ठीक है, सबसे पहले vilyan हमने पढ़ा था। तो सर vilyan क्या होता है? तो vilyan का आपकी परिभाषा बता रखी है, दो या अधिक पदार्थों का समांगी मिश्रण, दो या अधिक पदार्थों का समांगी मिश्रण। उसमें भी आपको बताया था कि भाई ये जो समांगी मिश्रण होता है वो क्या होता है, यानी कि जिसमें दो या अधिक पदार्थ एक दूसरे में पूरी तरीके से घुल जाए उसको अपन बोलते हैं समांगी मिश्रण। या फिर ऐसा मिश्रण जिसके प्रत्येक स्थान पर या सभी जगह पर उसका संगठन क्या हो, समान हो, और उसके गुणधर्म भी क्या हो, समान हो, तो उसको अपन बोलते हैं समांगी मिश्रण। यानी ये मान लो कोई मिश्रण है, इसमें यहां पर देखा, यहां पर देखा, आपने देखा यहां पर जो vilyan है यानी कि विलेय, जिसकी मात्रा कम होती है vilyan में उसको विलेय कहते हैं, जिसकी मात्रा अधिक होती है उसको विलायक कहते हैं। तो जैसे मान लिया ये पूरा जल का मिश्रण है, किसका मिश्रण है? जल का। आपने देख लिया इसके अंदर नमक मिला है, क्या मिला है? नमक। तो सर नमक की मात्रा यहाँ पर जीरो पॉइंट एक है, यहाँ पर भी जीरो पॉइंट एक है, यहाँ पर भी जीरो पॉइंट एक है, यहाँ पर भी जीरो पॉइंट एक है। तो फिर उसको अपन बोलेंगे समांगी मिश्रण, यानी सभी जगह पर प्रत्येक घटक का संगठन क्या है, बराबर है, सभी जगह पर संगठन में कोई परिवर्तन नहीं हो, तो उसको अपन बोलते हैं समांगी मिश्रण। तो दो या अधिक पदार्थों का समांगी मिश्रण क्या कहलाता है? तो अक्सर vilyan कहलाता है। अब समांगी मिश्रण की चर्चा हो चुकी है। उसके बाद में vilyan प्रकार अगर बताएं तो एक तो सिंपल आधार पर हमने देखा था इसमें कितने घटक है उसके आधार पर, एक है द्विअंगी, क्या बताया था? द्विअंगी vilyan, एक होता है बहुअंगी vilyan, ये बहुअंगी vilyan. तो द्विअंगी का सामान्य अर्थ क्या है? जिसमें ओनली फॉर दो ही घटक हो, यानी जिसके दो ही पार्ट हो। अब उसमें अधिक जो भी होगा, जैसे जल और नमक में जल अधिक होता है और एक क्या होगा, कम, तो नमक कम होता है। तो जो अधिक होता है द्विअंगी vilyan में उसको विलायक कहते हैं। क्या कहते हैं? विलायक। ठीक है, और जो कम होता है उसको विलेय कहते हैं। क्या कहते हैं? विलेय। ठीक है, उसी प्रकार बहुअंगी में भी एक पार्ट तो अधिक होगा ही होगा, उसको अपन बोल देंगे विलायक, और जो कम है वो सारे के सारे क्या हो जाएंगे, विलेय हो जाएंगे। तो इस प्रकार हमने चर्चा की थी और ये बताया था कि इस चैप्टर में ट्वेल्थ में ओनली फॉर जो vilyan हम पढ़ेंगे वो कैसे होंगे, तो अक्सर द्विअंगी ही होंगे, जिसमें ओनली फॉर एक विलेय होगा एक विलायक होगा, ये आपको ध्यान रखना है। तो सबसे पहले देखो विलायक विलेय परिभाषा पूछे तो बता सकते हैं, इसमें कुछ नहीं है। विलायक इसको बोलते हैं सॉल्वेंट, क्या बोलते हैं? सॉल्वेंट। तो सॉल्वेंट क्या होता है? vilyan में जिस घटक की मात्रा अधिक होती है, vilyan में जिस घटक की मात्रा अधिक हो उसको अपन क्या बोलेंगे, तो सर विलायक बोलेंगे, ठीक है। और जिसकी कम हो, अगर उल्टा कर दे कम, तो फिर उसको बोलेंगे विलेय। क्या बोलेंगे, विलेय। इसको बोलते हैं सॉल्यूट। क्या बोलते हैं, सॉल्यूट। ये आपको ध्यान होना चाहिए, ठीक है। तो विलेय और विलायक की चर्चा हमने की थी। उसके बाद में vilyan के और टाइप देखे थे, किसके आधार पर, तो अक्सर vilyan के टाइप हमने देखे थे, उसमें जो है प्रावस्था कौन सी है। एक और आपको बता दूं, विलायक जो है वही vilyan की प्रावस्था को डिसाइड करता है। यानी विलायक मान लो जल है तो फिर vilyan की प्रावस्था जल टाइप होगी, है ना, यानी द्रव्य vilyan होगा। अगर विलायक ठोस है तो vilyan भी कैसा होगा, ठोस होगा। यानी कि देखो इसमें विलायक के आधार पर देख सकते हैं, तो यहां पर देखो विलायक, इधर ले लेते विलय। ये पूरा रिवीजन कर रहे हैं थोड़ा सा ना, बाद में वापस डिटेल में अगला शुरू करेंगे। ये है एग्जाम्पल, आपका भी थोड़ा रिमेम्बर हो जाएगा वापस। यहाँ पर प्रकार, ये क्या है, vilyan के प्रकार देख रहे हैं। तो एक है ठोस vilyan, कैसा vilyan, ठोस vilyan, द्रव्य vilyan या द्रव vilyan कह सकते हो, और एक है गैस vilyan या गैसीय vilyan, गैसीय vilyan. तो इसमें देखो सबसे पहले ठोस vilyan तीन प्रकार के हो सकते हैं, यानी कि ठोस और ठोस, ठोस और द्रव, ठोस और गैस। यानी कि यहां पर तो क्या होगा, ठोस द्रव गैस होगा। यहां पर विलायक, ठोस vilyan का मतलब यही है जिसमें विलायक ठोस हो। क्या हो, विलायक ठोस हो। यानी कि यहां पर तो हमेशा विलायक क्या रहेगा, ठोस, ठोस और ठोस ही रहेंगे तीनों। लेकिन एक एक बार इनको चेंज करते जाना। यहां पर क्या लिखोगे, ठोस, द्रव और गैस। क्लियर। उसी प्रकार अगर द्रव्य vilyan है तो द्रव्य vilyan सीधी सी बात है, विलय क्या होगा, तो अक्सर तीनों में द्रव होगा। क्या होगा, द्रव। क्लियर है। और यदि बात करें गैसीय vilyan की तो तीनों तीनों क्या हो जाएंगे, तो अक्सर विलय गैस हो जाएगा। विलय क्या हो जाएगा, गैस, और ये भी क्या हो जाएगा, गैस। तो इस प्रकार के अपने नौ प्रकार के vilyan बन जाएंगे, ठीक है। अब यहां पर देखो, यहां पर वही ठोस द्रव गैस, ठोस द्रव गैस, ये हमने पिछले वीडियो में पूरा पढ़ा था। आज इसका थोड़ा सा रिवीजन हो जाएगा। मेन याद तो क्या करना है, एग्जाम्पल याद करना, इंपॉर्टेंट ये है, ठीक है। ठोस, द्रव और गैस। अब अपन देखते हैं एग्जाम्पल। पहला ठोस में ठोस, जैसे आपको बताया था सोने में तांबा, तो ठीक है A U plus C U, यानी सोना प्लस में तांबा, तो ये ठोस और ठोस हो गए दोनों, सोना भी ठोस होता है, तांबा भी ठोस होता है। उसके बाद ठोस में द्रव, ठोस में द्रव यानी विलायक में विलय होता है, ये ध्यान रखना। तो ठोस में द्रव, ठोस में द्रव कैसे हो सकता है, जैसे आपने बोला ये ठोस, जैसे Na ले लिया, क्या ले लिया, Na plus H G, यानी सोडियम अमलगम, Hg यानी मरकरी, मरकरी हमेशा द्रव अवस्था होता है, एकमात्र ऐसी धातु जो द्रव अवस्था में पाई जाती है। और सोडियम क्या है, तो सर सोडियम ठोस है, तो ठोस और द्रव हो जाएगा, ये ठोस ये द्रव। उसके बाद ठोस में गैस, तो आपको बताया था पैलेडियम, क्या बताया था, पैलेडियम। तो पैलेडियम एक ऐसी धातु है जिसके अंदर आप हाइड्रोजन को गैस को मिला सकते हो, यानी पैलेडियम में घुली हाइड्रोजन, पैलेडियम में घुलित हाइड्रोजन एच टू उसके अंदर घुली हुई मान लो, तो ये ठोस और गैस हो जाएगा। उसके बाद में द्रव्य विलयनों की चर्चा करें तो एक होगा द्रव, एक होगा ठोस। द्रव होना चाहिए अधिक, ठोस होना चाहिए कम। तो क्या सर द्रव में ठोस, सिंपल चीज है ये तो। द्रव जैसे ले लिया जल और ठोस ले लिया नमक, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद में ये नमक, नेक्स्ट है द्रव और द्रव, ये सबसे बढ़िया है सर यूं, तो ये वाला कौन सा हो जाएगा द्रव, जैसे जल में अल्कोहल या अल्कोहल में जल, जल प्लस अल्कोहल, ये ध्यान रखना, ए एल सी लिखेंगे अल्कोहल को शॉर्ट में, ठीक है, अल्कोहल यानी शराब भी कह सकते हो। द्रव और गैस यानी द्रव के अंदर गैस, तो जल में घुलित ऑक्सीजन, जल में घुलित ओ टू, यानी जल के अंदर कुछ मात्रा में ऑक्सीजन घुली हुई पाई जाती है, तो वो क्या हो जाएगी, द्रव के अंदर गैस है। अब गैस में ठोस, गैस ज्यादा ठोस कम, इसमें तीनों ही नाइट्रोजन लेनी, क्या लेनी है, N two N two N two, gas तीनों तीनों क्या है, नाइट्रोजन। अब उसके अंदर ठोस द्रव और गैस अलग अलग लेना है, तो ठोस के रूप में अपन लेंगे कपूर, क्या लेंगे, ये हो जाएगा कपूर, ठीक है। द्रव के रूप में लेंगे क्लोरोफॉर्म, क्या लेंगे, क्लोरोफॉर्म। क्लोरोफॉर्म का formula C H C L three, C H C L three, धीरे धीरे याद करते चलो, एंड तक याद हो ही जाएंगे सारे, ठीक है, क्लोरोफॉर्म, क्लोरोफॉर्म। उसके बाद में गैस, गैस तो आप कोई भी ले सकते हो, जैसे ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, हाइड्रोजन आदि का मिश्रण, या फिर नाइट्रोजन और ऑक्सीजन। हाँ, तो इतना जो है वो हमने पहले पढ़ रखा था। अभी अपन करेंगे नया टॉपिक स्टार्ट, जिसका नाम है सांद्रता, यानी कि विलयनों की क्या पढ़ेंगे, सांद्रता पढ़ेंगे। तो सांद्रता यानी कंसंट्रेशन, तो एकदम जीरो लेवल से शुरू करते हैं, अच्छे से देखना, इससे प्रश्न जरूर आता है, न्यूमेरिकल टाइप है ना। तो सांद्रता यानी कंसंट्रेशन, ये कंसंट्रेशन, सांद्रता। तो सबसे पहले देखो सांद्रता होती क्या है। जैसे आपने क्या किया, एक लीटर जल लिया, कितना लिया, एक लीटर, उसमें दस ग्राम क्या मिला दिया, तो अक्सर N A C L यानी नमक मिला दिया। अब आपने देखा सभी जगह पर वो फैल गया। अब आपने चेक किया कि इतने भाग में कितना N A C L आया, तो उसको उसकी बोलेंगे सांद्रता। यानी कि टोटल vilyan में विलेय जो है वो एक भाग में कितने प्रतिशत उपलब्ध है, या फिर उसकी मात्रा क्या है, पूरे विलायक के रेस्पेक्ट में विलेय की मात्रा कितनी है, उसको अपन बोलते हैं उसकी सांद्रता। यानी कि विलायक की निश्चित मात्रा में क्या लिखेंगे, विलायक की निश्चित मात्रा में घुले हुए विलेय की मात्रा सांद्रता कहलाती है। क्या कहलाती है, सांद्रता। यानी विलायक की एक निश्चित मात्रा ले लिया आपने, उसमें कितना विलेय घुला हुआ है वो उसकी क्या होगी, सांद्रता होगी। सबसे पहले ये ध्यान रखना, विलायक की निश्चित मात्रा में घुले हुए विलेय की मात्रा क्या कहलाती है, सांद्रता। अब अपन यदि सांद्रता की बात करें तो इस सांद्रता में अलग अलग मापने की इकाइयां हैं। क्या, मापन की इकाइयां, मापन की इकाइयां।
तो मापन की इकाइयों में अपन मेन मेन पढ़ेंगे, नाम देख लेते हैं पहले। जैसे द्रव्यमान प्रतिशत की चर्चा करेंगे, किसकी? द्रव्यमान प्रतिशत, प्रतिशत ऐसे ही लिख देते हैं, ठीक है। उसके बाद में आयतन प्रतिशत पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे? आयतन प्रतिशत। उसके बाद में द्रव्यमान आयतन प्रतिशत, द्रव्यमान आयतन प्रतिशत। उसके बाद में और पढ़ेंगे P P M, part per million, क्या पढ़ेंगे? पार्ट पर मिलियन। और क्या पढ़ेंगे? तो सर इसमें काफी और चीजें पढ़ेंगे, जैसे मोल अंश पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे? मोल अंश। तो सर और मोल अंश के अलावा, तो मोल अंश के अलावा और पढ़ेंगे अपन, मोल अंश के अलावा हो जाएगा आपके मोललता, ये मोललता, एक है मोलरता, ये मोलरता। तो इतनी सारी चीजें अपने ट्वेल्थ में कोर्स में इतनी सारी चीजें अपने को पढ़नी, एक एक चीज को आराम से देखेंगे, पूरा वीडियो एंड तक देखना, मजा आ जाएगा, ठीक है, और याद भी हो जाएगा। सबसे पहली चीज पढ़ेंगे द्रव्यमान प्रतिशत। क्या पढ़ेंगे? द्रव्यमान प्रतिशत। बहुत सिंपल है और इनसे न्यूमेरिकल आता है और बहुत बेहद इजी न्यूमेरिकल आता है, सीधे जीरो जीरो काटने वाले हैं, ठीक है। तो देखो द्रव्यमान प्रतिशत की बात करेंगे, द्रव्यमान प्रतिशत पहले कोई पूछे है क्या, तो है कुछ नहीं, द्रव्यमान का प्रतिशत है, इसीलिए द्रव्यमान प्रतिशत। जैसे आपने सौ ग्राम vilyan लिया, कितना लिया? सौ ग्राम, यानी बाहर में लेना है, द्रव्यमान लेना, ठीक है, भले लीटर में आयतन होता है, आपको यूं ही मानना कि सौ ग्राम क्या ले लिया, vilyan ले लिया। उसके अंदर दस ग्राम क्या है, विलेय, दस ग्राम क्या है, विलेय, यानी दस ग्राम मान लो नमक है, सौ ग्राम टोटल vilyan है, उसमें से सौ ग्राम में ही विलेय कितना है, यानी नमक कितना है जल में, तो आपने बोला दस ग्राम, तो बाकी नब्बे क्या हुआ, तो अक्सर जल हुआ। तो ये चीज है, इसको अपन बोलेंगे द्रव्यमान प्रतिशत। यानी आपने अगर पूरा हंड्रेड परसेंट माना है तो हंड्रेड परसेंट क्या है, vilyan है पूरा, उसमें से नब्बे ग्राम जल है, यानी नाइन्टी परसेंट क्या है, जल है, और दस ग्राम क्या है, नमक है, तो दस परसेंट क्या है, तो अक्सर नमक है। तो ये दस परसेंट जो है नमक का, ये इसका द्रव्यमान प्रतिशत है, और उसका नाइन्टी परसेंट जो है वो उसका क्या है, द्रव्यमान प्रतिशत है। तो सबसे पहले देखो विलेय के बारह भागों की एक बात बता दूं आपको, vilyan चैप्टर में निन्यानवे परसेंट चीजें जो भी पढ़ेंगे विलेय के रेस्पेक्ट में पढ़ेंगे, यानी ज्यादातर जो द्रव्यमान प्रतिशत है वो कम वाले का ज्ञात किया जाता है, किसका, कम वाले का, ये ध्यान रखना। इसीलिए विलेय के रेस्पेक्ट में बात करेंगे, यानी कि विलेय के परिभाषा पूछे तो विलेय के बारह भागों की, विलेय के बारह भागों की वह संख्या जो vilyan के सौ बार भागों में उपस्थित होती है, जो vilyan के सौ बार भागों में उपस्थित होती है, ठीक है। इसको अपन क्या बोलेंगे, द्रव्यमान प्रतिशत, यानी विलेय के भार भागों की वह संख्या, यानी विलेय के कितने भार भाग है, जैसे विलयन के सौ भार भाग है, सौ परसेंट विलयन है, उसमें से विलेय कितना प्रतिशत है वो उसका क्या होगा, द्रव्यमान प्रतिशत होगा। और परिभाषा पूछे तो ऐसे के ऐसे लिखनी है, विलेय के भार भागों की वह संख्या जो विलयन के सौ भार भागों में उपस्थित होती है। ज्यादातर ये किसके रेस्पेक्ट में बात करेंगे, विलेय के, और आप विलायक का भी ज्ञात कर सकते हो। जैसे देखो फॉर्मूला लिखेंगे, ये द्रव्यमान प्रतिशत, इसको शॉर्ट में ना परसेंटेज डब्ल्यू बाई डब्ल्यू से दर्शाते हैं, डब्ल्यू बाई डब्ल्यू, ये भी आपको ध्यान रखना, किससे दर्शाते हैं, परसेंटेज डब्ल्यू बाई डब्ल्यू से। ये द्रव्यमान प्रतिशत है, यहाँ पर भी लिख देते हैं परसेंटेज डब्ल्यू बाई डब्ल्यू। इसका मतलब क्या, डब्ल्यू मतलब वेट, ऊपर भी क्या लेना है वेट, नीचे भी क्या लेना है वेट, यानी कि विलेय का वेट बटे विलयन का वेट गुणा सौ, उसको अपन बोलेंगे द्रव्यमान प्रतिशत। तो आप देखो जैसे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, खाली द्रव्यमान प्रतिशत की बात करते हैं पहले। द्रव्यमान प्रतिशत यानी कि घटक का द्रव्यमान, घटक का द्रव्यमान, अवयव भी कह सकते हो, घटक भी कह सकते हो, पार्ट भी कह सकते हो, भाग भी कह सकते हो, जो बोलो, विलेय भी हो सकता है, विलायक भी हो सकता है। तो घटक का द्रव्यमान बटे कुल द्रव्यमान, कुल द्रव्यमान, या फिर आप कह सकते हो विलयन का द्रव्यमान, घटक का द्रव्यमान बटे विलयन का द्रव्यमान लिख देते हैं, बढ़िया रहेगा। ये विलयन का द्रव्यमान, विलयन में दोनों घटक होते हैं, विलेय और विलायक दोनों, ठीक है। तो घटक का द्रव्यमान बटे विलयन का द्रव्यमान गुणा सौ, क्योंकि परसेंटेज ज्ञात करना है तो ये अपना फॉर्मूला बनेगा। और यदि अपन विलेय के रेस्पेक्ट में बात करें तो विलेय का द्रव्यमान प्रतिशत, देखो विलेय का परसेंटेज डब्ल्यू बाई डब्ल्यू, इससे इसको दर्शाते हैं। तो ये कैसे ज्ञात करेंगे, तो घटक की जगह क्या ले लेंगे, तो अक्सर विलेय ले लेंगे, बात खत्म। तो क्या लिख देंगे, विलेय का द्रव्यमान, विलेय का द्रव्यमान बटे में विलयन का द्रव्यमान। विलयन में ध्यान रखना विलेय और विलायक दोनों आएंगे। विलयन का द्रव्यमान गुणा में सौ। इसी प्रकार यदि आपको विलायक का द्रव्यमान प्रतिशत ज्ञात करना तो भी ज्ञात कर सकते हो। कैसे, परसेंटेज डब्ल्यू बाई डब्ल्यू लिख दोगे, यहां पर विलायक का कर दोगे और बटे में तो विलयन ही रहेगा। तो ये था पहला द्रव्यमान प्रतिशत। अब इससे संबंधित जो न्यूमेरिकल आते हैं उन पे थोड़ी क्या करेंगे, चर्चा करेंगे। पहले एक और देखो, जैसे मैंने बोल दिया दस प्रतिशत W by W N A C L विलयन है, क्या है, N A C L विलयन। तो पहले तो आपको इसका शाब्दिक अर्थ समझ में आना चाहिए। दस प्रतिशत W by W N A C L विलयन का मतलब क्या है, N A C L जो है ना वो विलयन में दस प्रतिशत है। ये W by W मतलब द्रव्यमान प्रतिशत, तो विलयन में N A C L का द्रव्यमान प्रतिशत दस है। तो आप सोच सकते हो अगर आपको दूसरा कुछ नहीं दिया हुआ है तो दूसरा हमेशा जल होगा। क्या होगा, जल। यानी आपको खाली विलेय दे रखा हो और पीछे क्या लिखा हो, विलयन, तो विलयन में हमेशा एक पार्ट जल मानना है। क्या मानना है, जल। तो जल और N A C L है, क्या है, N A C L। अब आपको बोल दिया है कि दस प्रतिशत W by W है, तो दस प्रतिशत W by W N A C L का मतलब है N A C L दस प्रतिशत है। ये N A C L कितना ले लिया, दस प्रतिशत। तो ऑटोमेटिक विलयन में दूसरा पार्ट कौन सा होगा, जल होगा, और उसकी मात्रा नब्बे परसेंट होगी। ये आपको हल्का सा पता चलना चाहिए। अब अपन न्यूमेरिकल देखते हैं एक दो, ठीक है।
वो वैसे ही प्रश्न आएंगे पेपरों में। तो इसको मिटाऊं, स्क्रीनशॉट ले लेना पहले, ठीक है। देखिए कुछ प्रश्न करते हैं अपन, एक दो। पहला प्रश्न है इसके लिए, एक प्रश्न आ रखा है इससे प्रश्न। अच्छा फॉर्मूले के रूप में भी लिखे क्या, तो पहले देखो इसको फॉर्मूले के रूप में ऐसे लिख सकते हैं, percentage W by W is equal to, अभी क्या बताया था, घटक का द्रव्यमान, वापस लिख देता हूँ, घटक का द्रव्यमान बटे में विलयन का द्रव्यमान, ठीक है। घटक के रूप में विलेय भी ले सकते हो, अगर विलेय की तुलना में बात करें यानी विलेय का द्रव्यमान प्रतिशत, और ज्यादातर अपने यही काम आने वाला है, विलेय का परसेंटेज डब्ल्यू बाई डब्ल्यू। तो यहाँ पर विलेय का ले लेंगे द्रव्यमान, विलेय का द्रव्यमान बटे में विलयन का द्रव्यमान, ठीक है। तो पहले देखो विलेय को किससे दर्शाएंगे, एक बात अपने इस वीडियो में ध्यान रखना, सीरीज में जो भी हो, जहां जहां पर विलेय आएगा मैं उसके लिए बी यूज करूंगा। क्या यूज करूंगा, बी, और विलय के लिए ए। तो ए किसको दर्शाएगा, तो अक्सर विलायक को, ठीक है, और बी किसको दर्शाएगा, तो अक्सर विलेय को, ठीक है। अब आप देखो तो द्रव्यमान को डब्ल्यू से दर्शाएंगे यानी वेट से, तो ये डब्ल्यू यानी वेट। अब विलेय का द्रव्यमान है तो नीचे बी लिख देंगे, क्या लिख देंगे, बी, यानी बी यानी विलेय, तो विलेय का द्रव्यमान बटे में विलयन का द्रव्यमान, विलयन में तो दोनों ही होंगे, तो डब्ल्यू ए बी होगा प्लस डब्ल्यू बी भी होगा, तभी तो जाकर विलयन बनेगा, तो W A plus W B लिख देंगे, ठीक है। तो ये इसका फॉर्मूला बन जाएगा, गुणा में क्या लिखोगे, सौ, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना। अब अपन प्रश्न देखते हैं, एक प्रश्न आया हुआ है कि क्वेश्चन देखो, बीस ग्राम शर्करा, बीस ग्राम शर्करा को अस्सी ग्राम जल में घोला गया है, बीस ग्राम शर्करा है, अस्सी ग्राम क्या है, जल में उपस्थित है, तो शर्करा का द्रव्यमान प्रतिशत, ठीक है, ज्ञात करना है। तो इसमें है ही कुछ नहीं, आप पहले देखो आंसर होगा कुछ नहीं, शर्करा कितनी है, तो क्या सर ये तो बीस ग्राम है, ठीक है, जल कितना है, तो अक्सर अस्सी ग्राम है, कितना ग्राम है, अस्सी ग्राम, तो अक्सर विलयन कितना बनेगा, तो अक्सर सौ एम एल या सौ ग्राम बन गया मान लो, ठीक है। अब आपको क्या ज्ञात करना, शर्करा का द्रव्यमान प्रतिशत। तो देखो ये शर्करा, मैंने बोला ज्यादातर कम वाले का ही पूछते हैं, विलेय का पूछते हैं, तो शर्करा का द्रव्यमान प्रतिशत ध्यान रखना, पेपर में अगर न्यूमेरिकल वगैरह सॉल्व करो तो फॉर्मूला जरूर लिखना है, वरना आधा नंबर आपके पहले ही कट जाएगा, ठीक है। तो पहले देखो शर्करा का द्रव्यमान प्रतिशत कैसे लिखेंगे, शर्करा का द्रव्यमान क्या लिखोगे ऊपर, शर्करा का द्रव्यमान, जो भी विलेय हो उसी का लेना है, बटे में विलयन का द्रव्यमान, गुणा सौ। तो शर्करा का द्रव्यमान कितना है तो अक्सर बीस ग्राम, विलयन का द्रव्यमान कितना है तो अक्सर सौ ग्राम, गुणा में क्या लिखना है सौ, तो सौ से सौ चला जाएगा और आंसर आ जाएगा बीस परसेंट, जो कि पहले से दे रखा था। ठीक है, अब आपको देखते ही पता चल जाना चाहिए ये बीस है, ये अस्सी, टोटल सौ है, तो सौ में से बीस ग्राम है तो बीस परसेंट हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर कितना होगा बीस परसेंट। एक दो परसेंट और करते हैं मजा आएगा, क्योंकि न्यूमेरिकल के बिना आपको फील नहीं आएगा कि मैंने कुछ पढ़ा है। और ये मिलान है, ये तो हार्ड नहीं था, एक दो और देखते पता चलेगा आपको। ठीक है, अगला देखिए नेक्स्ट प्रश्न है आपके लिए पंद्रह ग्राम, ग्राम को खाली जी लिखना, ये ध्यान रखना, ठीक है, जी हम नहीं लिखते जी। पंद्रह ग्राम क्या है, N A C L है भाई, हाँ ठीक है। पंद्रह ग्राम N A C L को, किसको, पंद्रह ग्राम N A C L को कितना ग्राम, डेढ़ सौ ग्राम जल में, डेढ़ सौ ग्राम जल में घोला गया है। बाकी लैंग्वेज आप समझ जाओगे ना। पंद्रह ग्राम N A C L को डेढ़ सौ ग्राम जल में घोला गया है, तो N A C L का द्रव्यमान प्रतिशत, तो percentage W by W of N A C L is question mark, यानी ये आपको ज्ञात करना है। यानी कि पंद्रह ग्राम N A C L को डेढ़ सौ ग्राम जल में घोला गया है, तो आपको percentage W by W of N A C L यानी कि N A C L का द्रव्यमान प्रतिशत ज्ञात करना है। तो पहले देखो आंसर, सबसे पहले क्या दिया गया है, कहाँ दिया गया है, दिया घूमने गया है, ठीक है। दिया गया, क्या दिया गया कि N A C L कितना है, ये पंद्रह ग्राम, बाद में जल कितना है तो अक्सर लिख देना आप डेढ़ सौ ग्राम, डेढ़ सौ ग्राम। अब दिक्कत यहाँ पर है, आपको विलयन बनाना है, क्या बनाना है, विलयन। विलयन में दोनों ही होंगे, डेढ़ सौ और पंद्रह एक सौ पैंसठ ग्राम हो जाएगा। क्लियर है, यूं ज्ञात करना है। अब आपको क्या पूछा है, तो अक्सर द्रव्यमान प्रतिशत ऑफ N A C L, तो percentage W by W N A C L is equal to बराबर में क्या लोगे, N A C L का द्रव्यमान यानी विलेय का द्रव्यमान बटे में विलयन का द्रव्यमान, विलयन का द्रव्यमान गुणा में सौ। अब आप देखो N A C L का द्रव्यमान तो अक्सर पंद्रह और इसका तो अक्सर एक सौ पैंसठ, विलयन का द्रव्यमान अभी ज्ञात किया टोटल एक सौ पैंसठ टोटल लेना है, गुणा में क्या लेना है तो अक्सर सौ। अब ये गणित तो मेरे को आती नहीं, थोड़ा बहुत तो आती होगी, वही चेक करते हैं। पहले देखो पंद्रह इंटू दस कितने होता है तो अक्सर डेढ़ सौ, और ये पैंसठ, पंद्रह और है, डेढ़ सौ प्लस पंद्रह एक सौ पैंसठ हो जाएंगे, तो दस और एक ग्यारह बार भाग जाएगा, कितनी बार जाएगा ग्यारह बार, और पीछे कितने बचे सौ, तो सौ बटे ग्यारह हो जाएगा। अब भाग से डरना नहीं है, ग्यारह नब्बे निन्यानवे, तो ये हो गया नौ, ग्यारह नब्बे निन्यानवे, ठीक है। पीछे कितना बचेगा तो अक्सर एक ही बचेगा, एक में जाएगा नहीं, तो नौ पॉइंट फिर फिर से जाएगा नहीं, फिर से जीरो, लगभग नौ पॉइंट नौ आ जाएगा। तो अपने इतना ही जाना, ज्यादा डूबना नहीं इसमें, तो नौ पॉइंट नौ प्रतिशत इस प्रकार आप निकाल सकते हो, या फिर नौ सही एक बटे नौ परसेंट, ठीक है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा, सही है हंड्रेड परसेंट, ठीक है। अच्छा नौ पॉइंट जीरो नौ हो जाएगा ना, ये ध्यान रखना। अगला नेक्स्ट, ये हो गया एक और प्रश्न, एक दो प्रश्न और है क्या, इतने घने ही है, ठीक है। बाकी और भी टॉपिक है उनमें भी प्रश्न करेंगे तो आपको पता चलता जाएगा धीरे धीरे। अगला देखो, तो ये हमने क्या पढ़ा है, तो अक्सर द्रव्यमान प्रतिशत पढ़ा है। अगला देखिए, नेक्स्ट जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो है आयतन प्रतिशत। क्या नाम है? अरे बहुत सिंपल है, चिंता मत करना, ऐसा नहीं फास्ट फास्ट चल रहा है जल्दी जल्दी, ये सोच रहे सबको समझ में आ रहा है, आ जाएगा, चिंता नहीं करनी, एक बार नहीं दो बार देखना मजे से, ठीक है। आयतन प्रतिशत, वैसे भी मैं दो दो बार रिवीजन तो करवा रहा हूँ। आयतन प्रतिशत यानी वॉल्यूम परसेंटेज, तो आयतन प्रतिशत same to same photo copy है, ज्यादा अंतर है ही नहीं। उसमें क्या लिखा था? विलेय के भार भागों की वह संख्या, इसमें विलेय के आयतन भागों की, बाकी कोई चेंज नहीं, इतना ही है। तो देखो विलेय के आयतन भागों की, उसमें भार भाग होता है ना, तो आप ये पढ़ रहे हो उसका रिवीजन भी साथ साथ हो जाना चाहिए। आयतन भागों की वह संख्या जो विलयन के सौ आयतन भागों में उपस्थित होती है, जो विलयन के सौ आयतन भागों में उपस्थित हो, उसको आप क्या बोलोगे? तो अक्सर उसको हम बोल देंगे आयतन प्रतिशत। जैसे द्रव्यमान प्रतिशत क्या था? विलेय के भार भागों की वह संख्या जो विलयन के सौ भार भागों में उपस्थित हो, तो यहां पर क्या लिखोगे? विलेय के आयतन भागों की वह संख्या जो विलयन के सौ आयतन भागों में उपस्थित हो। तो सबसे पहले देखो, अब ये आयतन प्रतिशत की बात करेंगे, उसको परसेंटेज डब्ल्यू बाई डब्ल्यू से दर्शाएगा, क्योंकि डब्ल्यू क्या होता है? वेट होता है, वेट यानी द्रव्यमान। यहां पर क्या है? तो अक्सर आयतन है, आयतन को वॉल्यूम बोलते हैं, क्या बोलते हैं? तो यहां पर percentage V by V use करेंगे, क्या लिखेंगे? Percentage we by we. इसका फॉर्मूला क्या होगा? तो विलेय का आयतन, विलेय का आयतन बटे में विलयन का आयतन गुणा सौ। क्लियर है? ये हो जाएगा आयतन प्रतिशत। या फिर आप सोचोगे सर विलेय का ही क्यों, मैं तो विलेय का भी ज्ञात कर सकता हूं, तो आप सीधा लिख दो घटक, घटक में दोनों आ जाएंगे, ठीक है, कोई भी ले सकते हो। घटक का आयतन बटे में विलयन का आयतन या कुल आयतन कह सकते हो, गुणा में क्या लिखोगे? तो अक्सर है सौ, ये हो जाएगा। अब फॉर्मूले के रूप में लिखना हो तो विलेय को क्या लिखते हैं? तो अक्सर विलेय को डब्ल्यू बी लिखते हैं, क्या लिखते हैं? डब्ल्यू। विलेय का आयतन लेना है, द्रव्यमान नहीं आयतन, आयतन को वी से दर्शाते हैं तो वी बी लिख देंगे, बटे में V A plus V B, या फिर आप सीधा लिख सकते हो वी, खाली विलयन का आयतन, विलयन का आयतन वी लिख देना, तो वी बी बटे वी गुणा सौ, या फिर आप ऐसे भी लिख सकते हो V A plus V B. बात वो क्यों है? क्योंकि टोटल we आ जाएगा, तो V A plus V B, विलेय का आयतन बटे विलयन का कुल आयतन गुणा में सौ, ये हो जाएगा आयतन प्रतिशत। सेम टू सेम है, एक दो परसेंट इस पे भी देख लेते हैं। परसेंट देखो दो सौ बीस एम एल, जल्द देखते हैं क्या परसेंट है, इसको मिटा देता हूं, ठीक है, आपको मजा आ जाएगा। देखो प्रश्न है बीस एम एल एथेनॉल, क्या है ये क्वेश्चन है, बीस एम एल एथेनॉल है, एक सौ साठ एम एल जल है, एक सौ साठ एम एल जल। बाकी लैंग्वेज तो यूं फर्जी होती है। बीस एम एल एथेनॉल एक सौ साठ एम एल जल में घुला है, तो एथेनॉल का आयतन प्रतिशत यानी percentage V by V of ethanol, ठीक है, एथेनॉल या फिर जो भी, स्पेलिंग थोड़ी अंग्रेजी कमजोर है, ध्यान रखना। तो आंसर की बात करेंगे, प्रश्न क्या है, एथेनॉल का द्रव्यमान नहीं आयतन प्रतिशत ज्ञात करना है। तो पहले लिख देंगे परसेंटेज, या फिर आप पहले जो दिया गया वो लिख दो। जैसे एथेनॉल कितना है तो अक्सर बीस एम एल, ठीक है, जल कितना है तो अक्सर एक सौ साठ एम एल। परसेंटेज ये निकालना है, we by we of क्या लिख दोगे, एथेनॉल, ये एथेनॉल। तो कैसे निकालोगे एथेनॉल की मात्रा, वो फॉर्मूला बार बार लिखने की आवश्यकता नहीं है, तो कहाँ सर इतना हम समझ चुके बारहवीं में आए हैं, ठीक है। तो परसेंटेज ऑफ एथेनॉल यानी एथेनॉल की मात्रा तो अक्सर बीस एम एल बटे में vilyan. अब vilyan में आपको पता है दोनों होते हैं, तो साठ और एक सौ बीस कितने हो जाएंगे, नहीं बीस और एक सौ साठ, एक सौ अस्सी हो जाएंगे एम एल। तो यहाँ पर लिख दोगे एक सौ अस्सी गुणा में, तो सर गुणा में वही सौ का सौ। तो क्या करें, गणित आती है क्या भाई, चलो इस जीरो से ये जीरो काट दे, ये दो से अठारह, नौ बार नौ बार भाग गया, तो कितना बचा, तो अक्सर सौ बटे नौ, सौ बटे नौ मतलब सौ ग्यारह नब्बे निन्यानवे, तो ग्यारह बार गया, पीछे कितना बचा, तो अक्सर एक बचा, भाग जाएगा नहीं, तो पॉइंट लगा दो, यहाँ पर जीरो लगा दो, दस में कितने बार जाएगा, एक बार, तो लगभग ग्यारह पॉइंट एक परसेंट आ जाएगा। ये हो जाएगी एथेनॉल का आयतन प्रतिशत, ठीक है। अगला देखो नेक्स्ट और देखते हैं, नेक्स्ट एक और है, हाँ ये प्रश्न ऐसे काफी बार आते हैं कि दस परसेंट we by we का आशय है, मतलब इसका मतलब क्या है, तो इसका मतलब इतना ही है कि भाई इस vilyan में ये जो दस परसेंट we by we है ना, इसका मतलब क्या है कि vilyan में दस प्रतिशत तो क्या है भाई, विलय है। क्या है, विलय, यानी कि विलय कितना है, दस एम एल कह सकते हो, ये मान लो दस एम एल है, ठीक है। विलायक कितना है, ये विलायक, तो अक्सर विलायक तो हो जाएगा दस माइनस सौ, यानी सौ में से दस को घटा दो, है ना, उल्टा बोल दिया, सौ में से दस को घटाओगे नब्बे एम एल हो जाएगा, क्या हो जाएगा, नब्बे एम एल। और vilyan कितना है, तो अक्सर सौ एम एल, ये सौ एम एल क्या है, vilyan, ये इसका मतलब है। इस प्रकार अपने को पता चलना चाहिए, ठीक है। ये दस परसेंट we by we का मतलब क्या है, दस परसेंट विलय है, नब्बे परसेंट विलायक है, और ये इनकी मात्रा रहेगी। अगला देखो एक और प्रश्न देखते हैं, प्रश्न चलो ठीक है, अगला टॉपिक है नेक्स्ट। ये हमने क्या क्या पढ़ा है, द्रव्यमान प्रतिशत पढ़ लिया, द्रव्यमान आयतन प्रतिशत पढ़ेंगे अभी। अभी क्या पढ़ेंगे, द्रव्यमान आयतन प्रतिशत। तो आप देखो पहला हमने क्या पढ़ा, तो अक्सर द्रव्यमान प्रतिशत, दूसरा आयतन प्रतिशत, तीसरा अभी क्या पढ़ेंगे, तो अक्सर द्रव्यमान आयतन प्रतिशत, ठीक है। ये कॉपी में लिखते रहना और मिलाते रहना, सब याद हो जाएगा। अगला जो है उसका नाम है द्रव्यमान आयतन प्रतिशत।
तो सर ये क्या है, इसमें कैसे लिखेंगे? पहले वाले में हमने ये लिखा कि विलेय के भार भागों की वह संख्या जो विलयन के सौ भार भागों में उपस्थित होती है, तो अक्सर द्रव्यमान प्रतिशत था। उसके बाद में विलेय के आयतन भागों की वह संख्या जो विलयन के सौ आयतन भागों में उपस्थित होती है, उसको बोला था आयतन प्रतिशत। तो इसमें दोनों को कंबाइन कर दो, विलेय के भार भागों की संख्या यानी भार मतलब द्रव्यमान और विलयन के सौ आयतन एम एल, यूं हो जाएगा। तो देखो विलेय के भार भागों की वह संख्या जो विलयन के सौ आयतन भागों में उपस्थित होती है, ये हो गया द्रव्यमान आयतन। तो भार भी आ गया और आयतन भी आ गया, तो इसको बोलेंगे द्रव्यमान आयतन प्रतिशत, यानी विलेय के भार भागों की वह संख्या जो विलयन के सौ आयतन भागों में उपस्थित होती है उपस्थित होती है उसको अपन बोलते हैं द्रव्यमान आयतन प्रतिशत। तो इसको दर्शाएंगे कैसे? तो द्रव्यमान को सर डब्ल्यू से दर्शाते हैं और आयतन को वी से, तो परसेंटेज डब्ल्यू बाई we बन जाएगा। इसका प्रतीक क्या बन जाएगा? Percentage W by V. Formula क्या होगा? तो विलेय का द्रव्यमान लेना है, क्या लेना है? विलेय का द्रव्यमान, या आप कह सकते हो घटक का द्रव्यमान, बटे में विलयन का तो आयतन लेना पड़ेगा, क्योंकि एक द्रव्यमान एक आयतन है, तो विलयन का क्या ले लेंगे? आयतन, गुणा में ले लेंगे सौ, बात वही, ठीक है। इसमें देखो विलेय का द्रव्यमान को किससे दर्शाएंगे? तो अक्सर डब्ल्यू बी से, और विलयन का आयतन को वी से दर्शा देते हैं, गुणा में हो जाएगा सौ, ये ध्यान रखना, क्लियर है। तो यहाँ पर ये हो जाएगा परसेंटेज डब्ल्यू बाई we का मतलब डब्ल्यू बी बटे वी गुणा सौ। प्रश्न देखते हैं एक दो, जैसे प्रश्न देखिए, प्रश्न से ही मजा आएगा, ठीक है, क्योंकि वरना तो कुछ पल्ले ही नहीं पड़ना है। तो चलिए एक प्रश्न देखते हैं। प्रश्न ये है कि दस ग्राम यूरिया, दस ग्राम क्या दे रखा? यूरिया दे रखा, को जल में घोलकर पांच सौ एम एल, कितना? पांच सौ एम एल विलयन बनाया गया है, बनाया, तो परसेंटेज डब्ल्यू बाई we ज्ञात करो, ठीक है, यानी कि यूरिया का प्रतिशत द्रव्यमान आयतन प्रतिशत ज्ञात करना है। तो पहले देखो द्रव्यमान आयतन प्रतिशत वैसे भी विलेय का ही होगा ज्यादातर, तो उसमें सबसे पहले ये चीज देखनी है। गलती कहां पर होगी? आप ये सोचोगे बट्टे में तो कुल आएगा, कुल में ये भी होगा ये भी होगा, ये गलती हो जाएगी। यहां पर साफ लिखा दस ग्राम यूरिया को जल में घोलकर, अब ये घोलकर है यानी कि विलयन पहले बन चुका है, टोटल विलयन कितना है? पांच सौ एम एल है, तो इसमें ऑलरेडी यूरिया की मात्रा शामिल है। ऐसा नहीं कि विलयन में तो दोनों हो गए इसको अलग से जोड़ दे, नहीं, ये एम एल में है ये ग्राम में है, इसी के अंदर ये इतना है, ये ध्यान रखना। यानी कि यूरिया पूछे इसमें, यूरिया या विलेय, तो अक्सर वो तो कितना है, यूरिया या विलेय की बात करें तो वो तो दे रखा है दस ग्राम है, दस ग्राम। अब यहाँ पर ऐसा नहीं लिखना विलायक या फिर जल पाँच सौ एम एल, गलत है, जल पाँच सौ एम एल नहीं है, टोटल vilyan पाँच सौ एम एल है। यहाँ पर vilyan का आयतन है टोटल, ठीक है ना, vilyan का आयतन वो है पाँच सौ एम एल, ठीक है। तो ये अपना फॉर्मूला हो जाएगा। परसेंटेज डब्ल्यू बाई we कैसे ज्ञात करते हैं, तो अक्सर द्रव्यमान बटे आयतन गुणा सौ, द्रव्यमान है दस ग्राम, आयतन है पाँच सौ एम एल, गुणा में क्या है सौ है, तो पाँच सौ सौ कितनी बार भाग गया, पांच बार, पांच का भाग दस में दो बार, तो प्रतिशत डब्ल्यू बटे we is equal to होगा दो, ये ध्यान रखना, दो इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, दो परसेंट खाली इतना ही है इसका राइट आंसर। तो ये था प्रश्न, एक दो प्रश्न और देखते हैं, मजा आएगा। देखो इसको मिटाऊं, अगला देखिए नेक्स्ट प्रश्न जो है वो है दो प्रतिशत W by V N A C L. ऐसे प्रश्न आते हैं काफी बार, ध्यान रखना, दो प्रतिशत W by V N A C L है, ठीक है। vilyan के चार सौ एम एल बनाने के लिए, चार सौ एम एल बनाने के लिए कितने ग्राम एन ए सी एल की आवश्यकता होगी, बहुत बढ़िया प्रश्न है। कितने ग्राम बनाने के लिए कितने ग्राम एन ए सी एल की आवश्यकता होगी, यानी कि प्रश्न देखो, ये प्रश्न बढ़िया प्रश्न है, हल्का प्रश्न नहीं कह सकते और भारी भी नहीं कह सकते। दो प्रतिशत W by V N A C L का vilyan बनाना है, दो प्रतिशत डब्ल्यू बाई we, यानी कि जब vilyan बन जाएगा तो उसमें जो एन ए सी एल का प्रतिशत डब्ल्यू बाई we है, यानी कि द्रव्यमान आयतन प्रतिशत है, वो दो होगा। कितना होगा, दो। तो इस प्रकार का vilyan बनाना, और बनाना कितना है, तो अक्सर चार सौ एम एल बनाना, कितना बनाना है, चार सौ एम एल। तो बनाओगे कैसे, कुछ नहीं करना, डरना नहीं है। सबसे पहले फॉर्मूला अप्लाई करो, क्या अप्लाई करो, फॉर्मूला, यानी कि परसेंटेज डब्ल्यू बाई we, इसका फॉर्मूला अभी आपको बताया क्या होता है, तो अक्सर विलेय का द्रव्यमान, विलेय का द्रव्यमान या मात्रा कह सकते हो, बात हुई, ठीक है, विलेय का द्रव्यमान या मात्रा बटे में vilyan का आयतन, vilyan का आयतन गुणा सौ, ये फॉर्मूला है। तो आप डरने की क्या जरूरत है, इसका मान दे रखा है कितना, दो प्रतिशत, तो सीधा लिख लो दो, क्या लिख दिया दो। उसके बाद में विलेय का द्रव्यमान ये नहीं दे रखा है, कितने ग्राम चाहिए वो ज्ञात करना है, तो इसको मान लिया एक्स, ठीक है, या डब्ल्यू बी लिख देते हैं, ये डब्ल्यू बी क्योंकि विलेय है, विलेय का द्रव्यमान को डब्ल्यू बी से लिख दिया। vilyan का आयतन चार सौ, ये चार सौ एम एल गुणा में यहाँ पर सौ का सौ, फॉर्मूले के अनुसार दो जीरो से दो जीरो के चार को इधर भेज दो तो डब्ल्यू बी बराबर हो जाएगा आठ ग्राम, चार गुणा दो कितना हो जाएगा आठ ग्राम। क्या चाहिए भाई, ये इसका राइट आंसर होगा। इस प्रकार के प्रश्न पेपरों में आते हैं, ठीक है, बहुत सिंपल प्रश्न है और यूं लोगों को बहुत हार्ड लगता है। सबसे पहले फॉर्मूला लिखना है, जो जो दे रखा है उसका मान रख दो, आंसर आ जाएगा, ठीक है। एक दो प्रश्न और देखते हैं, एक प्रश्न आपके लिए, पहले ये मिटा दे, ध्यान रखना, समझते रहना, कॉपी लेकर लिखते रहना, ठीक है ना भाई, वरना मजा नहीं आएगा आपको। जब तक खुद नहीं मिलाओगे तब तक समझ में नहीं आना। एक प्रश्न है, पंद्रह प्रतिशत डब्ल्यू बाई we क्या है, पंद्रह प्रतिशत है डब्ल्यू बाई we oxalic अम्ल। कौन सा अम्ल? ऑक्जेलिक अम्ल। ऑक्जेलिक अम्ल का पंद्रह प्रतिशत डब्ल्यू बाई we है के एक पॉइंट पांच लीटर, एल टी आर लिख देता हूं शॉर्ट में, ठीक है, ये लीटर को एल से लिखता है, तो एक पॉइंट पांच लीटर vilyan में, vilyan में ऑक्जेलिक अम्ल की मात्रा ज्ञात करनी है, वही का वही द्रव्यमान पहले वाला जैसा है। ऑक्जेलिक अम्ल की, ये ऑक्जेलिक अम्ल की मात्रा ज्ञात करनी है। तो पहला देखो पंद्रह प्रतिशत डब्ल्यू बाई we का मतलब क्या है, ये आपको समझा देते हैं, हालांकि आपको बता दिया है, फिर भी देखो सबसे पहले परसेंटेज डब्ल्यू बाई we बराबर क्या होगा, ऑक्जेलिक अम्ल का द्रव्यमान, अम्ल का द्रव्यमान या मात्रा कह सकते हो, बटे में vilyan का आयतन, vilyan का आयतन गुणा में सौ, यही फॉर्मूला है। तो इसका मान आपको दे रखा पंद्रह, ये पंद्रह का क्या लिख दिया पंद्रह बराबर, यहाँ पर आप क्या देखो ऑक्जेलिक अम्ल का द्रव्यमान ज्ञात करना है तो डब्ल्यू बी लिखो सीधे ही, ठीक है, बटे में vilyan का आयतन कितना डेढ़ लीटर, तो डेढ़ लीटर है, एम एल में बदलोगे तो पंद्रह सौ एम एल हो जाएगा, ठीक है, ये ध्यान रखना। गुणा में क्या लिखोगे सौ, दो जीरो से दो जीरो, पंद्रह गुणा पंद्रह दो सौ पच्चीस, तो डब्ल्यू बी बराबर कितना हो जाएगा दो सौ पच्चीस ग्राम, दो सौ पच्चीस ग्राम। तो आपको मेरे को लग रहा है थोड़ा थोड़ा समझ में आ रहा होगा, अगर समझ में आ रहा है तो एक परसेंट मैं आपको देता हूं, कमेंट में उसका आंसर जरूर बताना, पता चल जाएगा कितना समझ में आया है, ठीक है। तो इसको मिटाता हूं, ये कॉपी में उतारना, सारे के सारे उतारोगे ना आपको खुद को समझ में आ जाएगा कि करना कैसे है। अगला देखिए नेक्स्ट जो है वो आपके लिए एक प्रश्न है, पांच प्रतिशत W by V N A C L के एक पॉइंट दो लीटर vilyan, एक पॉइंट दो लीटर vilyan बनाने हेतु या vilyan में N A C L की मात्रा ज्ञात करो, ठीक है। आपके लिए प्रश्न है कि पांच प्रतिशत W by V N A C L के vilyan के एक पॉइंट दो लीटर है, कितना लीटर है, यानी कि पांच प्रतिशत W by V N A C L के एक पॉइंट दो लीटर vilyan में N A C L की मात्रा कितनी होगी, ये आपको ज्ञात करके कमेंट करना है। और अगले पार्ट में अपन देख लेंगे पी पी एम, मोल अंश या मोल भिन्न कह सकते हो, मोललता मोललता और मोलरता। इस वीडियो में हमने तीन देखे, द्रव्यमान प्रतिशत, आयतन प्रतिशत, द्रव्यमान आयतन प्रतिशत, उसमें ये चार देख लेंगे, ठीक है। और इसी के साथ सांद्रता मापन की इकाई अपने क्या हो जाएगी, कंप्लीट हो जाएगी। तो वीडियो कैसा लगा एक बार कमेंट में जरूर बताएं और इसका आंसर भी कमेंट करना, सब्सक्राइब जरूर कर देना। धन्यवाद।